नमस्कार, मैं प्रमोद स्वागत करता हूं आपका target with alok के इस प्लेटफॉर्म पर। तो बुद्धि और बुद्धि से जुड़े हुए सिद्धांतों का और बुद्धिमापन और सांवेगिक बुद्धि, इतने टॉपिक हम लोगों ने पिछली लगातार वीडियो में पढ़ा, यानी कि बुद्धि टॉपिक समाप्त हुआ आपका पिछले सेशन में, जितनी भी वीडियो आपकी संचालित हुई। अब हम लोगों के पाठ्यक्रम का एक महत्वपूर्ण हिस्सा चलने चल रहा है जिसको समस्या समाधान कहते हैं, यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग। ये जो चैप्टर है प्रॉब्लम सॉल्विंग आपके विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होता है। जैसे अगर हम बात करें परीक्षाओं की, तो सुपर टेट की अगर हम बात करें तो सुपर टेट में ये टॉपिक कहाँ पढ़ने को मिलता है। यद्यपि जब आप सुपर टेट का पाठ्यक्रम देखेंगे तो आपको पाठ्यक्रम में डायरेक्ट कहीं पर समस्या समाधान लिखा हुआ नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी आप उनहत्तर हजार का हुआ पेपर उठा के देखेंगे तो आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग से एक सवाल मिलेगा। असल में ये सुपर टेट के पाठ्यक्रम में कहां पर होता है? सुपर टेट के पाठ्यक्रम में जो बाल विकास होता है, बाल विकास के अंतर्गत एक टॉपिक होता है सीखने के आवश्यकता की पहचान। तो जब सीखने के आवश्यकता की पहचान को आप पढ़ोगे ना, तो सीखना क्यों आवश्यक होता है, हम लर्निंग करते ही क्यों हैं? क्योंकि जब हम इस क्यों का उत्तर जान लेंगे, हम क्यों का उत्तर जानेंगे तो इसका उत्तर तमाम मिलेगा कि हम सीखते क्यों हैं, हम लर्निंग क्यों करते हैं, क्योंकि हम समस्या समाधान करना चाहते हैं। यानी कि जीवन में आने वाली जितनी भी समस्याएं हैं, नित्य प्रति के जीवन में आने वाली जितनी समस्याएं हैं, उन समस्याओं का हम समाधान करके अपने वातावरण से अनुकूलन बना लें, समायोजन बना लें। तो हम समायोजन के लिए भी लर्निंग करते हैं, हम समस्या समाधान के लिए लर्निंग करते हैं, हम व्यक्तित्व के परिमार्जन के लिए लर्निंग करते हैं, हम बुद्धि के निर्माण और विकास के लिए भी लर्निंग करते हैं। ये तो सुपर टेट के अकॉर्डिंग होगा। बाकी अगर हम बात करें अदर एग्जाम्स में, जैसे मान लीजिए आप डी ट्रिपल एस बी देने जा रहे हैं, तो डी ट्रिपल एस बी में यहां से सवाल पूछता है, समस्या समाधान विधि के चरण पूछ लेता है, समस्या समाधान की विधि पूछ लेता है। और इसके अलावा जो लोग रीट परीक्षा देते हैं उनमें भी ये सवाल बनता रहता है। रीट के परीक्षा में भी एमपी टेट का एग्जाम चल रहा है, बहुत से विद्यार्थी इस एग्जाम से जुड़ रहे हैं लगातार, वहां पर भी ये सवाल बनता है। केबीएस अगर कोई देने जा रहा है, पीआरटी या टीजीटी देने जा रहा है, तो उसमें भी जो पहला पेपर होता है टीजीटी के लिए, उसमें भी जो शिक्षण अभिवृत्ति पूछी जाती है उसमें भी ये सवाल बनता है। कहने का मतलब ये है कि जितने भी टीचिंग्स एग्जाम है हमारे, सभी एग्जाम में ये सब, ये वाला टॉपिक जो है समस्या समाधान जिसको कहते हैं, ये महत्वपूर्ण होता है। हम यहाँ पर समस्या समाधान को समझेंगे, इसकी विधियों को समझेंगे, इसके कितने चरण होते हैं उसको समझेंगे, मेन मेन चीजों को मतलब फैक्चुअल तरीके से हम प्रॉब्लम सॉल्विंग में कवर करेंगे। पहले तो ये जान लेते हैं कि समस्या समाधान कहते ही किसको हैं।
बात अगर हम इसके करें कि जब हम किसी निश्चित लक्ष्य पर पहुंचने में असमर्थ होते हैं तब हमारे सम्मुख एक समस्या उत्पन्न होती है। मान लीजिए कोई भी लक्ष्य है, ठीक है, कोई भी लक्ष्य है, अगर हम यहां तक आसानी से नहीं पहुंच पा रहे हैं तो इसका मतलब है कि हमारे साम-, सामने क्या है, समस्या है। अगर किसी लक्ष्य तक हम आसानी से पहुंच जाएं तब वहां समस्या है ही नहीं, और जहां समस्या है ही नहीं वहां बुद्धि विवेक का, सूझ का, पूर्व अनुभव का कोई प्रयोग होता भी नहीं है। अब एक उदाहरण समझिए, जैसे कोहलर के सुल्तान को ले लें आप, कोहलर के सुल्तान को ले लें। क्यों हम कोहलर के सुल्तान का ही उदाहरण यहाँ पर रख रहे हैं? क्योंकि समस्या समाधान का जो वैज्ञानिक तरीका, समस्या समाधान का जो उच्च कोटि का तरीका है, वो सूझ के द्वारा समस्या का समाधान करना, यही सबसे उच्च कोटि का तरीका है। और इस उच्च कोटि के तरीके का प्रयोग उच्च बुद्धिमान प्राणी करते हैं। तो चिंपैंजी भी जो सुल्तान का है वो इसी के अंतर्गत आने वाला है। सुल्तान के सामने समस्या क्या हुई कि सुल्तान के सामने जब वो पिंजड़े में बंद हुआ तो उसके सामने ऊंचाई पर केला लटकाया गया, ठीक है। अब सुल्तान लगातार केला प्राप्त करने का प्रयत्न किया। पहले वह उछल कूद करके किसी भी तरीके से केला तोड़ लेने का, केला प्राप्त कर लेने का प्रयास किया, लेकिन जल्द ही उसको यह समझ में आ गया कि इतना आसानी से केला मिलेगा नहीं। तो जब सीधे सीधे हम किसी समस्या तक पहुंचने में, किसी लक्ष्य तक पहुंचने में असमर्थ हो जाते हैं, तब हमारे सामने नजर आती है क्या समस्या। अब सुल्तान के सामने समस्या नजर आ गई, केला कैसे प्राप्त करें, ये उसकी समस्या है। अब इसकी समस्या का समाधान करने के लिए वह अनेक हिसाब से, अनेक तरीके से प्रयत्न करना प्रारंभ कर दिया। चूंकि सुल्तान बुद्धिमान प्राणी था, इसलिए बुद्धि का प्रयोग करना शुरू कर दिया। उसमें अपने पूर्व अनुभव का भी प्रयोग करना उसने शुरू कर दिया और अंत तक जाकर के वह समस्या के समाधान तक पहुंचा। तो कह रहा है कि जो समस्या प्राणी के समक्ष उत्पन्न होती है, इसी कठिनाई या कारण को समाप्त करना अथवा इसको पार कर जाना, है ना, समस्या को पार कर जाना यानी कि उसको समाप्त कर लेना, यानी उसका समाधान कर लेना है, करने के लिए व्यक्ति एक प्रकार का संज्ञानात्मक व्यवहार करता है। समस्या के समाधान करने के लिए व्यक्ति क्या करता है, एक प्रकार का संज्ञानात्मक व्यवहार करता है। देखिए, मनुष्य की बात की जा रही है तो मनुष्य उच्च बौद्धिक प्राणी है। मनुष्य किसी भी समस्या के समाधान के लिए जब भी प्रयत्न करेगा तो उसका प्रयत्न कैसा होगा, कॉग्निटिव होगा, यानी कि सूझ और अंतर्दृष्टि का प्रयोग करेगा। वहीं पर अगर निम्न बौद्धिक स्तर का कोई प्राणी होगा, जैसे थार्नडाइक की बिल्ली के सामने भी समस्या थी। जब थार्नडाइक ने अपने बिल्ली को पिंजड़े में बंद किया तो पिंजड़ा खोलना उस बिल्ली को नहीं आता था। बिल्ली का लक्ष्य क्या है, भोजन, भोजन प्राप्त करना है या भोजन तक पहुंचना है। लेकिन बीच में समस्या क्या है कि पिंजड़ा है और पिंजड़ा खोलना उसको नहीं आता है, ये उसकी समस्या है। लेकिन बुद्धि कम है, बुद्धि कम है तो वह आसानी से तो पिंजरा नहीं खोल सकती है, तो उसके पास बुद्धि कम है तो वह संज्ञानात्मक व्यवहार कम कर रही है, बल्कि अनुक्रियाएं कर रही है, यानी उछल कूद कर रही है, पंजे से वार कर रही है, मतलब विभिन्न प्रकार की शारीरिक गतिविधि वो करके वो प्रयास व त्रुटि के जरिए पिंजरा खोलना सीख लेती है। तो वो निम्न बौद्धिक स्तर का प्राणी था, इसलिए उसने अलग तरीके से समस्या के समाधान के लिए अपना कदम उठाया। सुल्तान उच्च बौद्धिक था, इसलिए उसने संज्ञानात्मक व्यवहार किया। मानव भी उच्च बौद्धिक है, इसलिए मानव का भी अपने किसी भी समस्या के समाधान के लिए जो व्यवहार किया जाता है वह व्यवहार कैसा होता है, कॉग्निटिव बिहेवियर उसको कहते हैं, बौद्धिक व्यवहार या संज्ञानात्मक व्यवहार जिसको कहते हैं। ठीक है, अब इससे क्या होगा कि वह अपने निश्चित लक्ष्य तक पहुंच सकता है और इसी प्रक्रिया को क्या कहते हैं हम, समस्या समाधान कहते हैं। तो बहुत संक्षेप में अगर हम कहें तो समस्या समाधान क्या है, इसको अपने शब्दों में अगर हम तोड़ें तो समस्या समाधान वह प्रक्रिया है जिसमें प्राणी किसी भी समस्या के पार कर लेने के लिए या किसी भी समस्या के समाधान के लिए कुछ संज्ञानात्मक व्यवहार करता है। ठीक है, या ऐसा संज्ञानात्मक व्यवहार जिसके जरिए व्यक्ति अपनी समस्याओं का समाधान कर ले, उसी संज्ञानात्मक व्यवहार को समाधान कहते हैं, समस्या का समाधान कहते हैं। क्लियर हो गया? दिमाग में बैठ जाएगी परिभाषा की नहीं? सोचिएगा एक बार, बस अपने से मंथन करिएगा, परिभाषा आपके दिमाग में बैठ जाएगी कि समस्या के समाधान के लिए हमारे द्वारा किया गया संज्ञानात्मक व्यवहार जिसके कारण समस्या समाधान हो जाता है, यही प्रक्रिया या यही प्रयास हमारा क्या है, प्रॉब्लम सॉल्विंग है, यानी कि समस्या का समाधान है। आगे बढ़ेंगे हम लोग, समस्या समाधान की कुछ परिभाषाओं को समझेंगे। तो यहां पर हमने चार मनोवैज्ञानिकों को ले रखा है और चार मनोवैज्ञानिकों की परिभाषा को हम लोग पढ़ेंगे। ये चार मनोवैज्ञानिकों की परिभाषा कौन-कौन सी है, थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं ताकि जो है कंप्लीट आपके सामने दिख जाए। चलिए, उम्मीद है कि दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा तो हम आपसे ये चीजें समझा समझा करके, बोल बोल करके बताएंगे तो ये आपके समझ में आ जाएगा। ये थोड़ा सा अट्रैक्टिव लग रहा है क्योंकि ऐसे में चीजें आप अपने कॉपी पर भी या अपने मस्तिष्क में भी इसको डायरेक्ट उतार सकते हैं, बैठा सकते हैं। समस्या समाधान का ये कुछ नहीं है, ये मनोवैज्ञानिकों का मानना क्या है, समस्या समाधान को लेकर के मनोवैज्ञानिक विचार क्या करते हैं। तो यहां पर आपके सामने बीच में है समस्या समाधान। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं स्किनर महोदय की, कि स्किनर ने समस्या समाधान को लेकर के क्या विचार व्यक्त किया है। तो स्किनर साहब कहते हैं कि समस्या समाधान एक ऐसी रूपरेखा है जिसमें सृजनात्मक चिंतन तथा तर्क होता है। मतलब हमारे बुद्धि की या हमारे संज्ञानात्मक व्यवहार की ऐसी रूपरेखा जिसमें हम सृजनात्मक चिंतन करते हैं और तर्क करते हैं। सृजनात्मक चिंतन करने का मतलब क्या है? नए ढंग से सोचना, नए ढंग से सोचना, सॉरी, नए ढंग से सोचना, या इसी को हम कह दें सृजनात्मक चिंतन का मतलब क्या हो गया? अपसारी चिंतन हम कर रहे हैं, आउट ऑफ द बॉक्स जाकर के सोच रहे हैं, यानी कि समस्या को सिर्फ हम तत्कालिक परिस्थिति मान करके नहीं, बल्कि समस्या को सॉल्व करने के लिए हम उससे जुड़े हुए विभिन्न क्षेत्रों के नजरिए से अपने पूर्व अनुभव का जब हम नवीन तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो उस तरीके को किसी भी समस्या समाधान के लिए सृजनात्मक प्रयत्न कहते हैं। सृजनात्मकता का मतलब क्या होता है? क्रिएटिविटी। क्रिएटिविटी का मतलब चार तत्व क्रिएटिविटी के होते हैं। कौन-कौन से? मौलिकता, ओरिजिनलिटी, लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी, एलाबोरेशन, विस्तारण और फ्लुएंसी यानी कि धारा प्रवाहिता, नवीनता, ठीक है, ये उपयोगिता, ये सृजनात्मक होने का सबूत है या सृजनात्मकता के ये इतने तत्व होते हैं। तो कोई भी व्यक्ति जब सृजनात्मक चिंतन कर रहा है तो इसका मतलब आप साफ-साफ कह सकते हैं कि वह अपने पूर्व के अनुभव का या अपने ज्ञान का एकदम नवीन इस्तेमाल कर रहा है, एकदम ओरिजिनल इस्तेमाल वो कर रहा है। कि ओरिजिनल और नवीन का मतलब है कि उस तरीके का इस्तेमाल कोई नहीं किया था, क्योंकि प्रत्येक प्राणी अपनी अपनी समस्याओं का समाधान अपने अपने तरीके से ढूंढता है। अगर थार्नडाइक के बिल्ली जो बंद थी पिंजड़े में, उसके जगह सुल्तान को बंद कर दिया जाता तो सुल्तान बुद्धि विवेक का प्रयोग करता, और जिस तरीके से पिंजड़ा बंद किया जा रहा है उस तरीके से वह बहुत जल्दी पिंजड़ा खोल लेता। वहीं पर अन्य कोई प्राणी बंद किया जाता है, चूहा वगैरह बंद किया जाता है स्किनर का, तो वह अलग व्यवहार करता। सबके सोचने का एक अलग तरीका होता है, सबके कॉग्निटिव बिहेवियर अलग-अलग होते हैं। वो डिपेंड करता है कि वह प्राणी कितना उच्च बौद्धिक है और उसके पास कितने पूर्व अनुभव हैं, प्री नॉलेज उसके पास कितने हैं, उसी के आधार पर वह नए तरीके से सोच सकता है और नए तरीके से समस्या का समाधान कर सकता है। तो स्किनर साहब कहते हैं कि समस्या समाधान ऐसी रूपरेखा है जिसमें सृजनात्मक चिंतन व तर्क होता है। यानी कि जब हम सृजनात्मक चिंतन व सृजनात्मक तर्क करते हैं तो इसका मतलब है कि हम क्या कर रहे होते हैं, समस्या समाधान कर रहे होते हैं। गेट्स साहब क्या कहते हैं? गेट्स साहब का कहना है कि सृजनात्मक, सॉरी, समस्या समाधान एक ऐसा शिक्षण है या शिक्षण का ऐसा रूप है जिसमें उचित स्तर की खोज की जाती है, या इसी को सिंपल में हम कह दें कि समस्या समाधान एक शिक्षण का उच्च, उच्च स्तर है जिसमें हम सृजनात्मक प्रयत्न करते हैं। वही बात यहां पर इन्होंने कहा कि शिक्षण का ऐसा रूप जिसमें उचित स्तर का खोज किया जाता है। तो जब हम उचित स्तर का खोज, उचित स्तर का खोज करने का मतलब क्या है कि इस स्तर की खोज करते हैं कि जिससे हम समस्या का समाधान कर लें।
उसके बाद वेरान साहब की परिभाषा नोट कर लिया जाए। वेरान साहब क्या कहते हैं कि ऐसी अनुक्रियाएं, यानी कि ऐसे रिस्पॉन्स जिससे लक्ष्य की प्राप्ति की जा सके, वही समस्या समाधान है। हमारी ऐसी अनुक्रियाएं, हमारे द्वारा की जाने वाली ऐसी अनुक्रियाएं जिसके जरिए हम लक्ष्य की प्राप्ति कर पाने में सफल हो सकते हैं, वही प्रक्रिया हमारी क्या कहलाएगी, समस्या समाधान कहलाएगी। ये किसकी परिभाषा है? वेरान साहब की परिभाषा है। और वहीं पर सी बी गुड की परिभाषा हम लोग पढ़ लेते हैं। सी बी गुड साहब क्या कहते हैं? इनका कहना है कि छोटे-छोटे समस्याओं का सामूहिक समाधान से हम बड़ी समस्याओं का समाधान कर लेते हैं। मतलब लघु समस्याओं के समाधान के सामूहिक प्रयत्न से, लघु समस्याओं के समाधान के सामूहिक प्रयत्न से जिस प्रक्रिया को हम अंजाम देते हैं वह प्रक्रिया समस्या समाधान होती है। जाहिर सी बात है, सी बी गुड गेस्टाल्टवादी संप्रदाय से जुड़े हैं और इनका मानना है कि प्राणी किसी भी समस्या का समाधान सबसे पहले सब परिस्थिति का संपूर्ण अवलोकन करके फिर परिस्थिति को विभिन्न छोटे-छोटे खंडों में विभक्त करके करता है। तो किसी भी समस्या को जब हम छोटे खंडों में विभक्त करते हैं तो प्रत्येक खंड का हम समाधान करते हैं। तो लघु समस्याओं का सामूहिक समाधान जब हो जाएगा, जब छोटी-छोटी समस्याओं का कंप्लीट समाधान हो जाएगा, तब बड़ी समस्या का समाधान हो जाएगा। तो यही परिभाषा इन्होंने दे दिया है कि लघु समस्याओं का सामूहिक समाधान ही समस्या समाधान है या बड़ी समस्या का समाधान है। ये सी बी गुड साहब की परिभाषा है। चार परिभाषा महत्व है, महत्वपूर्ण है। चार ही परिभाषा से हम समस्या समाधान को समझ सकते हैं। इसके बाद हम अध्ययन में आगे बढ़ेंगे और हमारा अध्ययन प्रारंभ होता है समस्या समाधान के सोपान। समस्या समाधान, समाधान के कितने सोपान होते हैं, तो यहां से सवाल बनता है सोपान से। ध्यान रखिएगा, अभी हम कई मनोवैज्ञानिकों के अकॉर्डिंग समस्या समाधान के सोपान बताएंगे। उसमें से जो सबसे महत्वपूर्ण है, जो सबसे वैज्ञानिक है, उसी प्रणाली तक हम लोगों को पहुंचना है। समस्या समाधान के सोपान की अगर हम बात करें तो बोर्न, डोमिनोवस्की और लोफ्टस, ये दो नाम ध्यान में रखिएगा। बोर्न, डोमिनोवस्की और दूसरा व्यक्ति कौन है? लोफ्टस। इन्होंने समस्या समाधान के कितने सोपान बताए हैं? तीन सोपान बताए हैं। हम लोग जो सोपान मानेंगे ना, वो आधुनिक समय में समस्या समाधान का आधुनिक सोपान जो जॉन डीवी के द्वारा दिया गया है, ठीक है, जिसको चरण के रूप में भी कह सकते हैं हम, वो समस्या समाधान के लिए है। एक ब्रासफोर्ड और बेरी स्टीन ने जो समस्या समाधान के पांच चरण बताए हैं, वहां से आपके परीक्षा में सवाल बनता है।
यहां से जो सवाल बन सकता है, डिपेंड करता है कि समस्या समाधान के जब सोपान पूछेगा तो विकल्प में क्या रखता है। ध्यान से सुनिएगा बात को, क्योंकि इधर हम डोमिनोवस्की और लोफ्टस के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं, फिर आगे हमारा अध्ययन होगा किसके अकॉर्डिंग, स्पेशली जॉन ब्रासफोर्ड और बेरी स्टीन के अकॉर्डिंग होगा, जिन्होंने पांच सोपान बताए हैं। ठीक है, पांच सोपान जिन्होंने बताए हैं, और पांच सोपान के बाद इनके बाद जो है मेन बात करें अगर हम तो पांच सोपान जो समस्या समाधान के हैं ये अक्सर परीक्षा में आते रहते हैं और ये परीक्षा में पूछता रहता है। इसके, इसके जो हैं पांच सोपान जो हैं, इसमें सबसे पहला है समस्या की पहचान करना। ठीक है, और यहां पर सबसे पहला क्या है, प्रिपरेशन करना यानी तैयारी करना। अब देखो सुन लो बात को, सवाल कैसे बनता है। मान लो आपसे परीक्षा में पूछे कि निम्नलिखित में से कौन समस्या समाधान का सोपान नहीं है, कौन समस्या समाधान का सोपान नहीं है, और मान लीजिए कि विकल्प में तैयारी, प्रस्तुतिकरण, मूल्यांकन यानी कि प्रिपरेशन, प्रोडक्शन और इवैल्यूएशन दे दिया। ए विकल्प, बी विकल्प, सी विकल्प और डी विकल्प में एक ऐसा विकल्प कोई डाल दिया जो ना तो यहां से मिल रहा है और जो ना तो अगला जब हम पांच सोपान बताएंगे ब्रासफोर्ड के अकॉर्डिंग ना तो वहां से विकल्प मिले। तब ऐसी कंडीशन में सवाल कहां पर जा रहा है, इसका मतलब है कि सवाल का विकल्प बोर्न, डोमिनोवस्की और लोफ्टस के द्वारा बताए गए तीन सोपानों से ही पूछ रहा है। अगर आपसे परीक्षा में पूछ ले कि समस्या समाधान का पहला सोपान कौन है, और मान लेते हैं कि आगे जो हम पढ़ेंगे, आगे जो हम पढ़ेंगे ब्रॉसफोर्ड की, उसमें पांच जो सोपान उन्होंने बताया है, मान लेते हैं कि उनका पहला वाला समस्या समाधान का जो पहला पद है समस्या की पहचान, मान लेते हैं कि वो विकल्प में नहीं है, विकल्प में प्रिपरेशन है, तैयारी है, तो इसका मतलब है कि सवाल किसके अकॉर्डिंग है, डोमिनोवस्की के अकॉर्डिंग। कहने का मतलब यह है कि मनोवैज्ञानिकों का नाम परीक्षा के प्रश्न पत्र में क्वेश्चन में हो सकता है दे ही ना, कुछ आपको अपने हिसाब से सोचना पड़ेगा कि अगर पूछ ले समस्या समाधान का पहला सोपान कौन सा है, अब डिपेंड करता है कि वहां पर विकल्प में ये दे रखा है या विकल्प में आगे जो हम सोपान पढ़ने जा रहे हैं दूसरे मनोवैज्ञानिक के अकॉर्डिंग वो देगा। अभी आगे जब पढ़ेंगे तो और ज्यादा क्लियर होगा। फिलहाल वार्न, डोमिनोस्की और लोफ्टस ने तीन सोपान बताया। पहला बताया कि जब हमारे समक्ष कोई समस्या आती है तो समस्या के मद्देनजर हम क्या करते हैं, प्रिपरेशन करते हैं। प्रिपरेशन का मतलब क्या है, बी प्रिपेयर होते हैं, मतलब एकदम प्रिपेयर हो जाते हैं समस्या के समाधान के लिए। उसके बाद हम क्या करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं, प्रस्तुतिकरण करते हैं, यानी जो कुछ भी हम सोचे हुए होते हैं उसी के अकॉर्डिंग हम व्यवहार करते हैं। अब उदाहरण साथ ही साथ लेते चलिएगा तब और समझ में आएगा। जैसे सुल्तान के सामने समस्या है, सुल्तान को वही उदाहरण में रखिएगा क्योंकि समस्या समाधान का सबसे उच्च कोटि का तरीका वही है। सुल्तान के सामने समस्या यह है कि वह केला कैसे प्राप्त करे, केला पिंजड़े में ऊंचाई पर है, तो जब वह एक दो प्रयत्न करता है तो उसको समझ में आ जाता है कि केला ऐसे ही नहीं प्राप्त होगा, यानी कि समस्या का पता लग जाता है। अब समस्या के लिए वो क्या है, समाधान के लिए क्या है, तैयार है। तो जब वो समस्या के लिए तैयार होगा ना तो बहुत कुछ दिमाग लगाएगा, सूझ का प्रयोग करेगा। केला देखा, नीचे देखा, पिंजड़े में देखा, अपने आप को देखा, तब उसके समझ में आ गया कि ऐसे देखते देखते उसका ध्यान चला गया पिंजड़े में रखे छोटे छोटे बॉक्स पर। अब वो बुद्धि लगाया कि अगर हम बॉक्स को लेकर के आते हैं, केले के नीचे सेट करते हैं, उस पर चढ़ते हैं तो हमको केला मिल सकता है, लेकिन कितना बॉक्स लगाना पड़ेगा, वो सब क्या कर रहा है, बी प्रिपेयर हो गया, एकदम मानसिक संक्रिया कर चुका, कॉग्निटिव बिहेवियर उसका चल रहा है। तब उसके समझ में आ गया कि एक दो बक्सा लगाने से मिल सकता है। तब वो अनुमान के आधार पर बॉक्स उठा करके लेकर के आता है, केले के नीचे सेट करता है और उसी पर चढ़ करके केला प्राप्त कर लेता है। तो जो यहां पर प्रिपरेशन होती है मानसिक स्तर पर, उसका प्रस्तुतिकरण होता है, यानी बी प्रोड्यूस। उसके बाद क्या होता है, अंत में इवैल्यूएशन होता है, मूल्यांकन होता है, यानी कि वी इवैल्यूएट, हम मूल्यांकन करते हैं अपने स्वयं की गतिविधियों का, अपने स्वयं की क्रियाओं का, कि समस्या के समाधान तक हम किस कदर सफल हुए। यहां से दो चीज निकल करके आती है, या तो समस्या को आप समाधान करने में सफलता प्राप्त कर लेगा, या तो प्राणी समस्या के समाधान में क्या हो जाएगा, असफल हो जाएगा। यदि असफल होगा तब भी इवैल्यूएट करेगा अपने आप को, तब भी वह आत्मक्रियाओं का मूल्यांकन करेगा कि वह कहां पर चूक कर गया, गलती कहां पर हुई। जब गलती का अंदाजा लग जाएगा तो फिर से क्या हो जाए, फिर से प्रिपेयर करेगा अपने आप को, फिर से प्रोड्यूस करेगा अपनी गतिविधियों को और फिर इवैल्यूएट करेगा। सफलता मिलने पर भी प्राणी इवैल्यूएट करता है और असफलता मिलने पर भी इवैल्यूएट करता है। सफलता मिलने पर यदि अपने आप को मूल्यांकित करता है तो इसका मतलब है कि वह उसको अनुभव के रूप में अपने मस्तिष्क में जोड़ लेगा, ताकि ऐसी मिलती जुलती भविष्य में दूसरी बार समस्या यदि उत्पन्न हो तो वह इस एक्सपीरियंस का प्रयोग कर सके, इस अनुभव का प्रयोग कर सके अगली बार की समस्या के समाधान में। और असफलता मिलने के बाद फिर से वह मानसिक संक्रिया करता, फिर से बी प्रिपेयर, यानी अपने आप को फिर से तैयार करता है, फिर से जो कुछ भी सोचता है, जो कुछ भी योजनाएं बनाता है उसको प्रोड्यूस करता है, तब जाकर के फिर वह मूल्यांकन स्तर पर पहुंचता है। तो ये बहुत छोटा सा पद इन्होंने समझा दिया, तीन पद इन्होंने समझा दिया, किसने, डोमिनोवस्की और लोफ्टस ने समस्या के तीन सोपान बताए। आगे बढ़ेंगे हम लोग।
अगले पर चलते हैं, जो मैटलिन है, मैटलिन ने जो समस्या समाधान के सोपान बताए उन्होंने, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, बस ऐसे ही ध्यान में रख लीजिएगा, क्योंकि कई बार मनोवैज्ञानिकों के अकॉर्डिंग डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। तो मैटलिन साहब ने समस्या समाधान के तीन मुख्य सोपान बताए थे, ठीक है। अब आपसे डायरेक्ट परीक्षा में पूछ ले कि मैटलिन के अनुसार समस्या समाधान के कितने सोपान होते हैं, तब ऐसे में ये महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इन्होंने तीन सोपान बताए हैं, कौन-कौन से? मूलावस्था, जिसको ओरिजिनल स्टेज बोलेंगे, स्टेट नहीं, और नियम और गोल। मूलावस्था में प्राणी कब होता है? समस्या के उत्पन्न हो जाने पर, समस्या आने पर जो परिस्थिति उत्पन्न होती है उसी को मूल अवस्था कहते हैं, ओरिजिनल स्टेज कहते हैं, ठीक है। और लक्ष्य क्या है? जहां तक हमको पहुंचना है, यानी कि लक्ष्य ही तो नहीं प्राप्त कर पाए तो यही समस्या जन्म लेती है। लक्ष्य ही जब हमारे ध्यान में होता है तो समस्या का जन्म यही होता है। भाई थार्नडाइक की बिल्ली के सामने भोजन लक्ष्य है, जब उसका ध्यान लक्ष्य पर गया, वह लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए मोटिवेट हुई, तब उसके सामने समस्या समझ में आई कि पिंजरा कैसे खुलेगा। तो लक्ष्य ही समस्या से अवगत करवाता है, ठीक है। और मूलावस्था के बाद हम डायरेक्ट किस पर जाते हैं? समस्या के नियम की तरफ जाते हैं कि समस्या का समाधान हम किस नियम के तहत कर सकते हैं। ये तीन मुख्य सोपान बताया गया किसके अकॉर्डिंग? मैटलिन के अनुसार बताया गया समस्या के तीन सोपान। आगे बढ़ेंगे हम लोग, समस्या के सोपान की अगर हम बात करें तो मैटलिन के बाद जॉन ब्रासफोर्ड के अकॉर्डिंग हम थोड़ी सी बात कर लें। किसके अकॉर्डिंग? जॉन ब्रासफोर्ड के अकॉर्डिंग। ये क्या कहते हैं? देखिए, जॉन ब्रासफोर्ड महोदय और बेरी स्टीन, ये दो व्यक्ति हैं। इन्होंने समस्या समाधान के पांच सोपान बताए हैं, ठीक है। संक्षेप में इसको क्या कहा जाता है? आइडियल कहा जाता है। ये संक्षेप रूप है इसका, और ये महत्वपूर्ण होता है, ये परीक्षा में पूछा जाता है आपका। यहां से, यहां से आप देखिएगा कि जब भी आप प्रैक्टिस करेंगे तो मैक्सिमम बार आपको सवाल में यहीं से मिला होगा। तो इन्होंने पांच सोपान समस्या के बताए हैं। देखो, एक, एक तो परीक्षा में आप लोग कंफ्यूज होते हो, एक शिक्षण की विधि होती है, एक समस्या समाधान विधि शिक्षण की विधि है, ध्यान रखिएगा। समस्या समाधान विधि एक शिक्षण की विधि है, पढ़ाने की विधि है, ठीक है। कंफ्यूजन ना हो जाए, इसको हमको पहले बोलना चाह। समस्या समाधान विधि एक शिक्षण की विधि है और ये समस्या समाधान एक हमारा व्यवहार है। शिक्षण का मतलब टीचिंग, अध्यापक पढ़ाने के समय भी समस्या समाधान विधि का प्रयोग करता है, तो उस विधि के अलग सोपान हो जाते हैं, वहां पर अलग हम पढ़ते हैं। उसका जन्मदाता कौन है समस्या समाधान विधि का, तो उसकी बातें अलग होती हैं। शिक्षण में समस्या समाधान विधि एक अलग मामला है, लेकिन हमारे बिहेवियर में जो समस्या समाधान होता है वो अलग है। हम लोग बिहेवियर का समस्या समाधान, प्रॉब्लम सॉल्विंग, अपने जीवन का प्रॉब्लम सॉल्विंग, प्राणियों के व्यवहार का प्रॉब्लम सॉल्विंग जो होता है वो अपने व्यवहार को सरल बनाने के लिए, किसी भी समस्या के समाधान तक पहुंचने के लिए अपने व्यवहार को जिस रूप में घटित करता है, हम लोग वह टॉपिक पढ़ रहे हैं, ना कि हम शिक्षण की विधि पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो एक तो ये कंफर्म कर लीजिएगा। तो हम यहां पर पढ़े हैं कि पांच सोपान बताए गए हैं। पांच सोपान में कौन है, तो इसका संक्षिप्त रूप अंग्रेजी भाषा के आइडियल से है, यानी कि प्रत्येक का पहला अक्षर लिया गया है। आई का मतलब क्या हो जाता है, आइडेंटिफाई, ठीक है, यानी कि समस्या पहचानना, पहला हो गया। दूसरा चरण क्या होता है, समस्या को परिभाषित व प्रस्तुत करना, यानी कि डिफाइन एंड रिप्रेजेंट करना, समस्या को डिफाइन करना, ठीक है। आइडेंटिफाई के बाद क्या होता है, डिफाइन करना, रिप्रेजेंट करना। उसके बाद नंबर आता है किसका, संभावित व्यूह रचना का अन्वेषण करना, मतलब एक्सप्लोर करना है किसको, पॉसिबल स्ट्रेटजी, यानी कि जो संभव रणनीति है समस्या के समाधान के लिए, हम उस संभव रणनीति का अनुमान लगाते हैं या संभव रणनीति को तैयार करते हैं समस्या के समाधान के लिए। और अगला कौन सा हो जाता है, व्यूह रचनाओं पर क्रियान्वयन हो जाता है, यानी कि एक्टिंग ऑन स्ट्रेटजी। जो भी हम रणनीति बनाए हैं, जो भी हम स्ट्रेटजी तैयार किए हैं, उस पर हम एक्शन लेते हैं, यानी उस पर हम कार्य करते हैं। और अंत में क्या हो जाता है, क्रियान्वयन को देखना तथा मूल्यांकन करना, यानी लुक बैक एंड इवेल्युएट। अब उदाहरण समझ लीजिएगा, सुल्तान के जरिए उदाहरण समझाएंगे, एक एक चरण को हम समझा देंगे। जैसे सुल्तान के सामने है केला, पिंजड़े में लटकाया गया केला, वह उसे प्राप्त नहीं कर पा रहा है, वह उसकी समस्या का समाधान है। लेकिन जब सुल्तान को पिंजड़े में बंद किया गया, केला लटका हुआ था, तो सुल्तान को तत्काल ही पता नहीं चल गया कि यह समस्या है। नहीं, सुल्तान पहले उछलता है केले को प्राप्त करने के लिए, एक दो प्रयत्न में वह केला नहीं प्राप्त कर पाता है, तब फिर आइडेंटिफाई करता है समस्या को। समस्या पहचान गया वो कि अब इतना आसानी से केला नहीं मिलेगा। अब वो क्या कर रहा है, डिफाइंड एंड रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी कि अब समस्या को परिभाषित व प्रस्तुत कर रहा है अपने मानसिक प्रक्रिया में, वह समस्या को पूरी तरह से समझने का प्रयास कर रहा है। जब वह समस्या को पूरी तरह से समझ गया ना, तो एक्सप्लोर कर रहा है किसका, पॉसिबल स्ट्रेटजी, जो कुछ भी संभव रणनीति होगी उसको अपने योजना के हिसाब से तैयार कर रहा है। और इसी पॉसिबल स्ट्रेटजी के एक्सप्लोर करने में उसका ध्यान गया, क्योंकि अब समस्या समाधान के लिए वह मानसिक स्तर पर काम करना शुरू कर दिया। जब वह मानसिक स्तर पर काम करना शुरू कर दिया, तब उन्हीं क्रियाओं के दौरान उसका ध्यान पिंजड़े में रखे गए छोटे छोटे बॉक्स की तरफ गया, और जब उसका ध्यान पिंजड़े में रखे छोटे बॉक्स की तरफ गया तो उसका वो टोटल का टोटल रणनीति तय कर लिया था कि इस बॉक्स के साथ हमको क्या करना है। जब जितना कुछ भी वह मानसिक क्रियाओं में सोच चुका था उसी को क्या करता है, एक्टिंग ऑन स्ट्रेटजी, यानी बनाई गई रणनीति को एक्शन में लाता है, क्रियान्वयन में लाता है, और अंत में क्या करता है, लुक बैक एंड इवेल्युएट, यानी कि पीछे देखता है, समस्या की तरफ देखता है कि समाधान हुआ या नहीं हुआ। समस्या समस्या का समाधान हो गया तो इस अनुभव को अपने व्यवहार में जोड़ लेगा, ताकि भविष्य में फिर इससे मिलती जुलती कोई समस्या प्रकट होगी तब उस समस्या का वो समाधान करेगा। यदि समस्या समाधान में असफल हो गया तो भी लुक बैक एंड इवेल्युएट करता है, पीछे मुड़ के देखता है और मूल्यांकन करता है कि कमी कहां रह गई, चूक हुई कहां हमसे। तो जब पीछे मुड़ करके फिर से देखेगा तो जहां पर उसके चूक हुई है, जिस स्टेप को उसने मिस कर दिया वह उसे याद आ जाता है और फिर से वह उस त्रुटि का सुधार करके समस्या का समाधान कर लेता है। ये समस्या समाधान विधि के जो पांच सोपान बताए गए, ये जॉन ब्रॉसफोर्ड और बैरी स्टीन के द्वारा बताए गए हैं। और इनमें से सवाल बनता है कि समस्या समाधान का पहला चरण कौन है, समस्या को पहचानना। समस्या समाधान का अंतिम चरण कौन है, क्रियान्वयन देखना और मूल्यांकन करना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। अब आगे बढ़ेंगे तो समस्या समाधान की कुछ प्रमुख विधियों को हम पढ़ लेते हैं कि समस्या समाधान की विधियां कितनी होती हैं। समस्या समाधान विधियों की अगर हम बात करें तो समस्या समाधान की विधियों में स्किनर साहब का नाम सबसे पहले आता है, महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं। स्किनर ने समस्या समाधान की मुख्य रूप से जो विधियां समझाई हैं वो इतनी विधियां समझाई हैं। कौन-कौन सी विधि? सूझ विधि, इनसाइट मेथड जिसको बोलते हैं, ये जो गेस्टाल्टवादियों के द्वारा दिया गया एक सीखने का तरीका है, याद होगा आपको थोड़ा बहुत अगर आप पढ़े होंगे तो। गेस्टाल्टवादियों ने जो सीखने का सिद्धांत दिया है, जिसको सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत कहते हैं, ये जो विधि है इनसाइट मेथड जिसको बोलते हैं, सूझ विधि, ये पूरी तरह से उसी पर आधारित है। ठीक है, अनसीखी विधि यानी कि अनलर्न मेथड जिसको बोलते हैं, वैज्ञानिक विधि, साइंटिफिक मेथड जिसको बोलते हैं, प्रयास व त्रुटि खुद थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया है। जो थॉर्नडाइक ने प्रयास व त्रुटि सिद्धांत सीखने का दिया है, सीखने का वह सिद्धांत है। आप देखिएगा वह समस्या का समाधान ही तो कर रही है थॉर्नडाइक की बिल्ली, वह कुछ नहीं कर रही, वह समस्या का समाधान कर रही है। तो उस समस्या के समाधान करने के लिए वह मौलिक प्रयत्न कर रही है, मौलिक प्रयत्न उसका स्वयं का है वो, और उसी प्रयत्न से तो वो सीख ले रही है कि पिंजरा वो कैसे खोलेगी। फिर भविष्य में अगर ऐसी कोई परिस्थिति उसके सामने उत्पन्न होती है, यदि वह उस अनुभव को अपने मस्तिष्क में स्थापित करती है, अपने व्यवहार से उस एक्सपीरियंस को जोड़ती है, तो वह पुनः प्रयत्न करेगी उसी अनुभव का नवीन प्रकार के परिस्थिति में और आसानी से समस्या का समाधान कर लेगी। तो ये चार विधियां मुख्य रूप से समझाया है स्किनर ने। आइए देखते हैं कि चारों विधियों में क्या क्या होता है। सबसे पहली विधि हम लोग यहां पर पढ़ लेते हैं, अनसीखी विधि। अनसीखी विधि, अनसीखी विधि की अगर हम बात करें तो इस विधि का प्रयोग निम्न कोटि के प्राणी करते हैं। पहली बात तो यह है, सवाल एक यहां से भी बनता है, ठीक है। समस्या समाधान करने के लिए निम्न कोटि के प्राणियों द्वारा किस विधि का प्रयोग किया जाता है, तो अनसीखी विधि का प्रयोग किया जाता है। क्यों ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि जो निम्न कोटि के प्राणी हैं, निम्न कोटि का मतलब किस आधार पर निम्न कोटि की बात की जाती है, बुद्धि के आधार पर निम्न कोटि की बात की जाती है। तो जिनका बौद्धिक स्तर कम होता है, तो जाहिर सी बात है वो लर्निंग तो करते हैं लेकिन अनुभव नहीं जुड़ता है। तो कुल मिला जुला करके जब लर्निंग से आपका व्यवहार परिवर्तन नहीं हुआ तो वो लर्निंग हुआ ही नहीं। तो कुछ भी नया करने से, कुछ भी सीखने से उनके व्यवहार में परिवर्तन नहीं उत्पन्न होता है। तात्कालिक समस्या का समाधान तो हो जाता है लेकिन वह अनुभव उनके मस्तिष्क में नहीं जुड़ता है, उनके व्यवहार में नहीं जुड़ता है। तो इसका मतलब है कि असल मायने में वो लर्निंग करते ही नहीं है। यह विधि जन्मजात प्रवृत्तियों पर आधारित होती है, सीधी सीधी बात है, जन्मजात प्रवृत्तियों पर आधारित होती है। तो जो प्रवृत्ति जन्मजात है उसको सीखने की जरूरत कहीं नहीं पड़ेगी। जन्मजात प्रवृत्तियों पर आधारित है भाई। जैसे समझिएगा, जैसे भूख लगने पर भोजन की तलाश करना, यह जन्मजात प्रवृत्ति है, यह आप ही नहीं करेंगे। उच्च बौद्धिक स्तर का प्राणी ही केवल ऐसा नहीं करता है। हाँ, जैसे भूख लगी है तो भोजन के तलाश करेगा, जैसे मानव हो गया या अन्य उच्च बौद्धिक स्तर का प्राणी है, वह भूख लगने पर भोजन की तलाश करने का तरीका अलग अपना सकता है। जो निम्न बौद्धिक स्तर प्राणी है उनके तरीके अलग हो सकते हैं, लेकिन प्रयत्न सभी करेंगे। तो सीखने का यह जो तरीका है वह जन्मजात प्रवृत्तियों पर आधारित होता है, इसलिए इस विधि को आदत जन्य व्यवहार विधि भी कहते हैं। आदत जन्य व्यवहार विधि भी इसको बोलते हैं। अब जैसे समझिएगा, आनंद की बात आने पर, आमोद की कंडीशन आने पर हास करना यह जन्मजात प्रवृत्ति है, ठीक है। डर लगने पर पलायन कर जाना ये आपकी जन्मजात प्रवृत्ति है। डरने से भाग जाना, पलायन कर जाना ये जन्मजात प्रवृत्ति है। तो जो निम्न स्तर के प्राणी होते हैं, जिनकी बुद्धि का स्तर बहुत कम होता है, वो जितने भी समस्याओं का समाधान करते हैं ना, वो अपनी जान जन्मजात प्रवृत्तियों के आधार पर ही करते हैं। इसलिए सबसे निम्न कोटि का तरीका ये माना जाता है समस्या के समाधान का, ठीक है।
अब जैसे मान लीजिए किसी ऐसी परिस्थिति में आप फंस जाइए जहां पर आपके मन और मस्तिष्क में भय पैदा हो गया। जैसे बचपन में किसी झाड़ी को देख करके, जो हिलती डुलती झाड़ियां होती थी ना, समझ में आ जाता था कि कोई भूत है, कोई खतरनाक जानवर है। अब मन में भय पैदा हुआ, यह भी समस्या है। अब वो झाड़ी समस्या हो गई, मन में भय पैदा हो गया। छोटे बच्चे हम लोग होते थे ना, इसलिए कुछ नहीं, आओ देखते ना ताव देखते थे, डर आया तो पलायन हुआ, मतलब डरे तो भाग, गोटी कल्टी मार, और फिर किधर से भाग रहे हैं कुछ नहीं देखना है, कहां गिर रहे हैं, कहां नाक फूट रही है, कहां पैर टूट रहा है, कुछ नहीं देखना, गड्ढा गुड्डी नहीं देखना, ऊंचा नीचा नहीं देखना है, कोई मेड़ है ऊंची, बड़ा सा टीला है, कुछ नहीं देखना भाई, डरे हैं बस भागे। तो ये समस्या समाधान की कौन सा तरीका का प्रयोग किया बच्चे ने? जन्मजात प्रवृत्ति पर आधारित तरीके का प्रयोग किया। देख लो कितनी खतरनाक है यह तरीका। डर से भाग रहा है तो वहां बुद्धि का प्रयोग नहीं कर रहा है कि भाई थोड़ा सोच ले कि भूत बैठेगा ही क्या करने, निमंत्रण भेजे हो क्या। लेकिन बचपना, तो बचपने का मतलब है कि बुद्धि का स्तर कम होना, जीवन में अनुभव का कम होना, तो इसका मतलब है कि वह निम्न कोटि का प्राणी ही तो होता है बच्चा। तो इसलिए वह ज्यादातर व्यवहार किसके आधार पर करता है? जन्मजात प्रवृत्तियों के आधार पर अपने जीवन की समस्याओं का समाधान करता है। आइए दूसरे पर चलते हैं, प्रयास व त्रुटि विधि की बात करते हैं। समस्या समाधान की एक दूसरी विधि होती है ट्रायल एरर मेथड जिसको बोलते हैं। इसमें क्या होता है, इस विधि का प्रयोग निम्न तथा उच्च कोटि के दोनों प्राणी करते हैं। ठीक है, जीवन में सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान के लिए हम हर बार अपने बुद्धि विवेक का ही प्रयोग करें यह जरूरी नहीं। जितनी भी समस्याएं हमारे जीवन में हमारे समक्ष उपस्थित होती हैं, हर बार हम सूझ के जरिए ही उस समस्या का समाधान करें यह आवश्यक नहीं है। जरूरी नहीं कि हम उच्च बौद्धिक हो गए हैं तो हम हर बार हर समस्या के समाधान में उच्च कोटि का ही प्रयोग करें, उच्च कोटि के बुद्धि का ही प्रयोग करें। जैसे एक उदाहरण मैं आपको देता हूं, एकदम व्यवहारिक उदाहरण दूंगा, उसी उदाहरण के साथ जुड़िएगा, एकदम अप्लाइड तरीके से समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए आपके घर में सिलेंडर आता है, गैस भरा हुआ, जो घरेलू रसोई में प्रयोग किया जाता है सिलेंडर। तो कई बार ऐसा होता है कि आपके पास जीवन में पहले अनुभव नहीं है, सिलेंडर जब आता है एजेंसी से तो उस पर एक प्लास्टिक का ढक्कन लगा होता है, लगा होता है कि नहीं लगा होता है? आप हैं उच्च बौद्धिक प्राणी, क्योंकि आप मानव हैं, मानव में भी आप मैच्योर हो गए हैं तो आप सयाने हो गए हैं, तो उच्च बौद्धिक प्राणी हुए आप। अब ढक्कन खोलने का अनुभव आपको पहले से नहीं है। जब ढक्कन खोलने का आपको पहले से अनुभव नहीं रहेगा ना, तो उस दौरान आप ढक्कन ही रहेंगे। हम बोलचाल में प्रयोग किया जाता है कि नहीं, आदमी नहीं ढक्कन है। तो जब उसका अनुभव आपके पास नहीं है ना, तो उस समय आप ढक्कन ही हो जाएंगे।
अब आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप उस समय क्या तरीका प्रयोग करते हैं समस्या के समाधान करने का, क्योंकि जो प्लास्टिक का ढक्कन लगा है ना गैस पे, वो समस्या है। जब तक आप उसको हटाएँगे नहीं तब तक आप गैस लगाएँगे नहीं। अब डिपेंड आप पर करता है और आपकी परिस्थिति पर करता है कि अब आप उच्च कोटि के प्रयत्न करते हैं कि निम्न कोटि के प्रयत्न करते हैं। निम्न कोटि का प्रयत्न कैसे करने का मतलब है? मतलब यह है कि वो जो प्लास्टिक का रस्सी लगा होता है ना उसमें ढक्कन में, अब उसी को पकड़ के जम के खींचना। कुछ लोग इतना जम जम के खींचते हैं ना कि हाथ की अंगुलियाँ कहती हैं रहन दे रहन दे, सत्यानाश ना कर भाई। कई बार तो इससे जब खींचते खींचते ऊब जाते हैं तो तौलिया ओलिया लपेट लेते हैं, कपड़े उपड़े लपेट लेंगे कि चल अब देखते हैं। अब इसी दौरान मतलब खींच तान में बाई दबे, वो जो एल्युमिनियम का तार उसका होता है जो फंसा होता है कहीं पे, वो मान लीजिए फैल के निकल गया और ढक्कन आराम से निकल गया। अब उस प्राणी के पास अनुभव हो गया कि हम डेली ऐसे ही खोलेंगे, एक एक्सपीरियंस उसके व्यवहार में जुड़ गया। अब वो समझ जाएगा कि इसी तरह से यह ढक्कन खुलता ही है। वो तो बार बार धीरे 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 बार बार जब खोलने का प्रयत्न करता रहेगा तो उसके क्रियाओं में मॉडिफिकेशन उत्पन्न हो जाता है। फिर धीरे धीरे बुद्धि का प्रयोग करने लगता है, वह अचानक हो जाती है बुद्धि का प्रयोग कि यार इतनी मेहनत नहीं, कुछ तो मतलब फिर धीरे धीरे वो सामान्य तरीके से खोलने लगता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जो तत्काल उच्च कोटि का प्रयोग करेंगे, समस्या समाधान करने के लिए उच्च कोटि के व्यवहार का प्रयोग करेंगे। जब वो एक दो बार पकड़ के खींचेंगे तो उनके ये समझ में आ जाएगा कंपनी का कोई लक्ष्य तो रहा नहीं होगा कि आपसे मेहनत करवाए, या कंपनी का आपने कर्ज तो नहीं खाया कि कंपनी एक टाइट ढक्कन लगा करके उस पर दे दे कि ले जा बेटा खोल तब पता चलेगा तुम्हें। कंपनी का ये कोई उद्देश्य नहीं रहा होगा। आप जब थोड़ा सा सोचेंगे कि इतनी मेहनत तो करवाएगा नहीं कंपनी वाला, क्योंकि बच्चे हैं, महिलाएँ हैं, किस कोई भी खोल के लगा लेता होगा, तब आप वहाँ पर उच्च संवेदना का प्रयोग करेंगे कि कुछ ना कुछ टेक्निकलिटी तो है इसमें, कुछ ना कुछ तकनीकी तो है। तब आप उस तकनीकी को पकड़ने का प्रयास कर, प्रयोग करेंगे, प्रयास करेंगे, तब आप किसका प्रयोग करना शुरू कर दिए, सूझ का प्रयोग करना शुरू कर दिए। इसका मतलब आप समस्या के समाधान करने के लिए वहाँ पर उच्च कोटि के प्राणी के रूप में स्थापित हुए। लेकिन जब आप पकड़ के उसका धागा तान तान के खींचना शुरू करेंगे तब ऐसी कंडीशन में आप निम्न कोटि के प्राणी हो जाएँगे। और वैसे भी जो मानव है वो निम्न कोटि और उच्च कोटि के परिस्थिति का प्रयोग करता है। जो प्रयास व त्रुटि विधि है, इस विधि का प्रयोग निम्न कोटि का भी प्राणी करता है और उच्च कोटि का भी प्राणी करता है। निम्न कोटि का प्राणी तो अनिवार्य रूप से प्रयास व त्रुटि विधि का प्रयोग करता है, लेकिन कभी-कभी उच्च कोटि के बुद्धि का भी प्राणी इसका प्रयोग करता है। वही हमने आपको समझाया एग्जाम्पल। आइए देखते हैं। इस विधि के संबंध में थार्नडाइक का नाम प्रमुखता से लिया जाता है, पहले ही हमने बता दिया था। थार्नडाइक ने बिल्ली पर जो प्रयोग किया था, प्रयास व त्रुटि के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, बस वही थार्नडाइक के बिल्ली को याद कर लीजिए कि थार्नडाइक ने अपने बिल्ली को जिस पिंजड़े में बंद किया था, बिल्ली के सामने भोजन रखा था, पिंजड़े के बाहर क्या रखा था? भोजन रखा था, और इसी भोजन को प्राप्त करना था, लेकिन वह पिंजड़े में बंद थी। अब पिंजड़ा खुले कैसे, यही उसके सामने समस्या है। अब थॉर्नडाइक की बिल्ली जो है बौद्धिक स्तर पर क्या है? निम्न कोटि है, बौद्धिक स्तर पर निम्न कोटि का है, इसलिए वह सूझ का प्रयोग नहीं कर रही है, बुद्धि विवेक का प्रयोग है ये नहीं है बुद्धि तो प्रयोग करेगी कहां से? सीधी सीधी बात यह है, जितना रहेगा उतना ही प्रयोग करेगी, तो जब उसके पास बुद्धि ही नहीं है तो प्रयोग करे कहां से? इसलिए वह मूल प्रवृत्तियों पर आधारित काम कर रही है, उछल कूद के पंजे मारने का काम कर रही है, और वह आसानी से सफल भी नहीं हो रही है। पिंजरा खुल जा रहा है उसी मारपीट में, बाहर निकल रही है, भोजन कर ले रही है, फिर बंद हो रही है, फिर भूल चुकी है। तो लगातार प्रयत्न त्रुटि प्रयत्न त्रुटि प्रयत्न त्रुटि करते करते एक समय ऐसा आता है कि एकदम से सही तरीके से वह पिंजरा खोलना सीख लेती है, यानी कि सही तरीके से पिंजरा खोल करके भोजन प्राप्त करना वो सीख लेती है। ठीक है, लेकिन अगर यहीं पर हम बंद कर दें सुल्तान को, कोहलर के सुल्तान को इसी पिंजड़े में बंद कर दें, तो सुल्तान के साथ दो कंडीशन उत्पन्न हो सकती है। हो सकता है कि सुल्तान अपने बूझ सूझ का प्रयोग कर ले और सूझ का प्रयोग करके पिंजरा जैसे बंद किया जाए वैसे ही खोल ले। हो सकता है कि सुल्तान भी तमाम युक्ति लगाना शुरू कर दे, हो सकता है सुल्तान भी अनेक प्रयास करना शुरू कर दे कि कहीं से खुले और उसके प्रयत्नों में कुंडी खुल जाए, उसे पता ना चले, फिलहाल वो निकल करके भोजन कर ले, फिर सुल्तान को बंद किया जाए। हो सकता है कि सुल्तान भी भूल चुका होगा, क्योंकि संभव है कि जिस परिस्थिति का ज्ञान नहीं होगा, फिर चाहे वो प्राणी उच्च बौद्धिक हो चाहे निम्न बौद्धिक है, उसको प्रयत्न व त्रुटि करना ही पड़ता है। हालांकि अंतर क्या हो जाता है कि निम्न कोटि का प्राणी अनुभव को लेट जोड़ता है, लेकिन उच्च बौद्धिक स्तर का प्राणी जल्द ही थोड़े ही प्रयास व त्रुटि से वह समस्या के समाधान को सीख लेता है। बस फर्क केवल इतना होता है। चलिए आगे बढ़िएगा। अंतिम विधि होती है कौन सी? सूझ विधि, इनसाइट मेथड। सूझ विधि में क्या है भाई? सूझ विधि का मतलब है समस्या समाधान की यह विधि जो होती है उच्च कोटि के प्राणियों में यह प्रयोग किया जाता है। उच्च कोटि के प्राणी यानी कि जो उच्च बौद्धिक प्राणी होते हैं उनके द्वारा इस विधि का प्रयोग किया जाता है। इस विधि में प्राणी पहले समस्या को पूर्ण रूप से समझता है, तत्पश्चात सूझ के द्वारा उसका समाधान खोजता है, जैसे कि कोहलर का सुल्तान करता है। इस विधि के संबंध में कोहलर का सुल्तान नामक बनमानुष पर किया गया प्रयोग उल्लेखनीय हो सकता है, यानी कि यह उदाहरण के रूप में आप पढ़ सकते हैं। इसी विधि को अंतर्दृष्टि विधि कहते हैं। और एक अंतिम विधि कौन सी होती है? वैज्ञानिक विधि, साइंटिफिक मेथड। वैज्ञानिक विधि क्या है? यह सबसे आधुनिक विधि है। वैज्ञानिक विधि सबसे आधुनिक विधि है जिसमें आगमन तथा निगमन दोनों प्रकार के चिंतन व तर्क का समावेश होता है।
आगमन का मतलब क्या है कि विभिन्न प्रकार के वैकल्पिक उदाहरणों के जरिए वह निष्कर्ष पर पहुंचता है। निगमन का मतलब क्या है कि समस्या से वह उसको तोड़ने का प्रयास करता है। ठीक है, तो दोनों प्रकार के तर्क का समावेश होता है। और इस वैज्ञानिक विधि का जो मुख्य आधार है वो होता है तर्कपूर्ण चिंतन। यानी कि सबसे आधुनिक विधि समस्या समाधान की कौन सी है? वैज्ञानिक विधि, जिसमें तर्कपूर्ण चिंतन का प्रयोग किया जाता है। और यह भी जाहिर सी बात है किस स्तर के प्राणियों के लिए है, उच्च कोटि के प्राणियों के लिए रहेगा। तर्कपूर्ण चिंतन करना मानव का सौभाग्य है। तो ये मानव के लिए है कि मानव समस्याओं के समाधान के लिए कौन सी विधि का प्रयोग करता है, वैज्ञानिक विधि का प्रयोग करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। तो ये चार विधियां हो गई। इन चार विधियों के बाद अब अगर हम बात करें समस्या समाधान के प्रक्रिया का एक मॉडल किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था कि किस तरीके से समस्या का समाधान करता है कोई प्राणी, ये एम एल गिक के अनुसार, एम एल गिक साहब थे जिन्होंने समस्या समाधान का एक मॉडल प्रस्तुत किया था कि कैसे समस्या का समाधान होता है। तो इसको मॉडल को समझिएगा, समस्या का प्रस्तुतिकरण, ठीक है, सबसे पहले समस्या का प्रस्तुतिकरण होता है और उसके बाद समाधान का क्रियान्वयन करते हैं हम, समस्या के समाधान के लिए एक्शन लेते हैं और हमारे एक्शन से या तो हमको सफलता मिलेगी या तो हमको क्या मिलेगी, असफलता मिलेगी। कुछ है नहीं, बस आसानी से समझ में आ जाएगा। समस्या जब पहचान लेते हैं, प्रस्तुतिकरण हो जाता है उसका, तब हम समाधान का क्या करते हैं, क्रियान्वयन करते हैं। और समाधान के क्रियान्वयन का मतलब हम एक एक्शन मोड में होते हैं। अब इस एक्शन से या तो हमको असफलता मिलेगी, यानी कि समस्या समाधान करने में हम सफल नहीं हुए, या फिर हम समस्या समाधान करने में सफल हुए। यहां पर हम क्या करेंगे, रुकेंगे और अपने आप को मूल्यांकित करेंगे, आत्म मूल्यांकन करेंगे। असफलता मिली तो क्यों मिली और सफलता मिली तो कैसे मिली, तो यहां प्रसन्नता का अनुभव होगा। मूल्यांकन में अपने आप को कहेगा वो वाह। कोहलर ने भी तो अंतर्दृष्टि के सिद्धांत में जब सुल्तान को पिंजड़े में बंद करके उससे प्रयोग करवाते हैं, केला प्राप्त करवाते हैं, तो अंत में वो भी कहते हैं इस प्रकार का सीखना अचानक प्राप्त आह अनुभव होता है। तो यहां पर जब सफलता मिल गई तो प्राणी रुक करके वह जब अपने आप को इवेल्युएट करेगा, सेल्फ इवेल्युएट करेगा जब, तब उसको समझ में आएगा वाह, मतलब समस्या का समाधान हुआ। अब एक एनर्जी का संचार उसके अंदर होगा और इसी एनर्जी से उसके अंदर पॉजिटिविटी पैदा होगी और वह इस अनुभव को अपने मस्तिष्क में स्थापित कर लेगा। लेकिन अगर असफल हुआ तो रुक करके क्यों असफल हुआ उसके कारण को जानेगा, और जब असफलता मिल गई तो फिर नए समाधान की खोज की दिशा में वह प्रयासरत हो जाएगा, नए समाधान की खोज की तरफ वह प्रयासरत हो जाएगा। तो ये एक मॉडल है समस्या समाधान का।
आगे बढ़ेंगे हम लोग। जॉन डीवी ने भी अपनी पुस्तक में हाउ वी थिंक में वैज्ञानिक विधि के जो पांच चरण बताए थे कि वैज्ञानिक विधि में जो हम समस्या का समाधान कैसे करते हैं, तो यह व्यक्ति बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है हमारे लिए। कौन? जॉन डीवी। जॉन डीवी ने एक पुस्तक लिखी थी हाउ वी थिंक, हम कैसे सोचते हैं, और इसी पुस्तक में इन्होंने समस्या समाधान की जो वैज्ञानिक विधि है उसके पांच चरण बताए हैं। समस्या समाधान के वैज्ञानिक विधि के कितने चरण इन्होंने बताए हैं? पांच चरण बताए हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, यहां से सवाल परीक्षा में पूछता है कि समस्या समाधान विधि की जो वैज्ञानिक विधि है वह पांच चरण में है, उसका पहला चरण कौन है, उसका दूसरा चरण कौन है, ये परीक्षा का विषय होता है। आइए देखते हैं समस्या समाधान के वैज्ञानिक विधि के कौन से पांच चरण हैं। तो इन पांच चरणों में सबसे पहला चरण होता है समस्या की पहचान करना, आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम। और जब समस्या की हम पहचान कर लेते हैं तो एक हाइपोथेसिस फार्मूल-, फार्मुलेशन करते हैं, यानी कि एक हाइपोथेसिस का निर्माण करते हैं, परिकल्पना का निर्माण करते हैं अपने मस्तिष्क में कि किस तरीके से समस्या का समाधान संभव हो सकता है। अब इसके पश्चात जो होता है, समस्या के समाधान के लिए हम क्या करते हैं, तथ्यों का प्रसंस्करण करते हैं, है ना, प्रोसेसिंग ऑफ डाटा, यानी कि जो कुछ भी योजना हम समस्या समाधान के लिए बनाएं, यानी कि जो हाइपोथेसिस हम अपने मस्तिष्क में समस्या को लेकर के निर्मित किए हैं उसका प्रसंस्करण करते हैं, प्रोसेसिंग करते हैं। और प्रोसेसिंग में क्या होता है, कलेक्शन होता है, ऑर्गेनाइजेशन होता है, एनालिसिस होता है, विश्लेषण, यानी कि संग्रहण, संगठन, विश्लेषण। ये किसके पार्ट हैं? ये तथ्यों के प्रोसेस के पार्ट हैं। और अंत में हम निष्कर्ष पर पहुंच जाते हैं और निष्कर्ष के बाद फिर हम वेरिफिकेशन कर लेते हैं कि समस्या का समाधान हुआ या नहीं हुआ। ये जॉन डीवी के द्वारा समझाया गया तरीका है। किस विधि के लिए? समस्या समाधान की जो वैज्ञानिक विधि है उस वैज्ञानिक विधि के ये पांच चरण होते हैं जो कि परीक्षा में पूछे जाते हैं और इसलिए ये महत्वपूर्ण होता है, अति महत्वपूर्ण होता है। तो यहां पर हम लोगों ने वैज्ञानिक विधि को पढ़ करके समाप्त कर लिया। इस विधि में वस्तुनिष्ठता, इस विधि में वस्तुनिष्ठता है, ठीक है, इस विधि में मौलिकता पाई जाती है। यह विधि जो है ये विश्वसनीय है। विश्वसनीयता और वस्तुनिष्ठता जैसे गुणों के समावेश होने के कारण वर्तमान में समस्या समाधान के लिए वैज्ञानिक विधि बहुत उपयोगी विधि मानी जाती है। ठीक है, वर्तमान में समस्या समाधान की विधि कौन सी विधि ऐसी है जो सर्वाधिक प्रयोग में लाई जाती है? तो वर्तमान में वैज्ञानिक विधि का ही सर्वाधिक प्रयोग माना जाता है सम-, संभव, क्योंकि इसमें वस्तुनिष्ठता और विश्वसनीयता जैसे गुण विद्यमान हैं, इसलिए इस विधि का प्रयोग आमतौर पर बेहतर माना जाता है। ठीक है, इस समस्या समाधान के लिए इस विधि के प्रयोग पर बल दिया जाता है। तो यहां पर हम लोगों ने समस्या समाधान पढ़ लिया।
अब इसके आगे जो पढ़ना होता है वो समस्या समाधान के जो महत्व होते हैं उसको पढ़ना होता है। तो थोड़ा सा आप सेल्फ एनालिसिस करिएगा, थोड़ा सा प्रैक्टिस करिएगा, तब चीजें आपके लिए और आसान हो जाएंगी। थोड़ा सा इस पर आप होमवर्क कर लीजिए, तब एक नंबर जो आपका समस्या समाधान से पूछा जाता है वो मैं आपको आश्वस्त कर सकता हूं कि आपका वो ये एक अंक तैयार हो जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को।